69,000 शिक्षक भर्ती में बहुत सारी गलतियों पर संशोधन का मौका एक बार और यहाँ पर शासन ने दे दिया है अभ्यर्थियों को। वहीं lt grade शिक्षक भर्ती को लेकर महत्वपूर्ण अपडेट निकल कर आ रही है आज की तारीख में। और kvs में 12,000 पदों पर सरकारी नौकरी की भर्ती प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। इसके अलावा अन्य महत्वपूर्ण सूचनाएं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इस लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है, उससे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ जाइए ताकि कोई भी ऑफिशियल नोटिस आए तो वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। अब उत्तर प्रदेश में महिला खिलाड़ियों की भी भर्ती की जाएगी। जी हां, यहां पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने महासंवाद में ऐलान कर दिया है कि 10 चुनिंदा महिलाओं से सीएम ने बात की और लगभग 80 मिनट तक वहां पर इन्होंने ऐलान किया है कि जो महिला खिलाड़ी हैं उत्तर प्रदेश की, उनकी अब यहां पर भर्ती की जाएगी। केंद्रीय विद्यालय संगठन यानी कि KVS Navodaya विद्यालय समिति में लगभग 12,000 रिक्त पदों पर भर्ती हेतु अभियान चलाने की सिफारिश की गई है और ये सिफारिश शुक्रवार को संसद में एक समिति ने की है। यहाँ पर NIOS के अनुसार यहाँ पर 12,000 पदों की भर्ती प्रक्रिया आनी चाहिए केंद्र में और इन भर्ती प्रक्रिया पर बेरोजगार अभ्यर्थियों को नौकरी मिलनी चाहिए। CBSE के माध्यम से उम्मीद है कि अगर ऐसा ही अभियान चलता रहा तो जल्द ही 12,000 पदों पर केंद्रीय विद्यालय संगठन KVS में यहाँ पर आपको भर्ती प्रक्रिया देखने को मिल सकती है। 142 शिक्षा मित्र बनेंगे सहायक अध्यापक। जी हाँ, ये वो शिक्षा मित्र हैं जिन्होंने अपने फॉर्म में भरते समय शिक्षा मित्र के ऑप्शन को सामान्य कर दिया, जिस कारण से ये चयन से बाहर हो गए थे। लेकिन अब यहाँ पर अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा ने इन्हें जारी करके आदेश कह दिया है कि आप ये शिक्षक बन सकते हैं और 15 तक ये भर्ती प्रक्रिया पूरी तरह से पूरी कर ली जाएगी। हाँ, अधिक गुणांक अगर आपने भर दिया है इस फॉर्म में 69,000 शिक्षक भर्ती में, तब आपको इस चयन से बाहर कर दिया जाएगा। किसी भी प्रकार से आपको यहाँ पर संशोधन का मौका नहीं दिया जाएगा। वहीं पर बताया गया है कि उनका चयन इसी तरह से उन अभ्यर्थियों का चयन व अभ्यर्थन निरस्त किया जाएगा जिनकी ओर से 28 मई 2020 के बाद निर्गत जाति व निवास प्रमाण पत्र प्रस्तुत किया गया। यानी 28 मई 2020 का अगर जाति और निवास प्रमाण पत्र आपका रहा है तो उनका भी अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा। 69,000 शिक्षक भर्ती पर यह महत्वपूर्ण आदेश जारी हुआ है। इसके अलावा कुछ चीज़ों पर अभ्यर्थियों को मौका दिया गया है। 142 शिक्षा मित्रों के साथ गुणांक का जो मिनिमम यानी गुणांक को कम संख्या में भरने वाले अभ्यर्थियों को यहाँ पर मौका दिया गया है। आवेदन पत्र में वैधता प्रमाण पत्र अंक पत्र को लेकर यहाँ पर मौका दिया गया है। स्क्रूटनी, पुनर्मूल्यांकन जैसे विश्वविद्यालय संस्थाओं में जो कुछ बदलाव थे वैसे भी अभ्यर्थियों को यहाँ पर मौका दिया गया है। तो अगर आप में भी कुछ इस कमियाँ थी इस प्रकार की और आप आवेदन से बाहर थे तो अब आप सुधार करवाकर शामिल हो सकते हैं इस भर्ती में। आगे बढ़ाई गई चयनितों की फाइलें, जी हां, नियुक्ति जल्द मिलेगी। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय लखनऊ भेजी गई lt grade चयनितों की फाइल। lt grade Hindi एवं सामाजिक विज्ञान के चयनित अभ्यर्थियों की फाइलें शिक्षा निदेशालय प्रयागराज से शिक्षा निदेशालय लखनऊ भेज दी गई हैं। 13 विषयों में औपबंधिक रूप से चयनित लगभग 89 अभ्यर्थियों की फाइलें बची थीं, जो कि 3 दिनों में शिक्षा निदेशालय लखनऊ को भेज दी जाएंगी। और इसके बाद चयनित अभ्यर्थियों की ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए पोर्टल खोल दिया जाएगा और काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी होते ही सभी अभ्यर्थियों को नियुक्ति दे दी जाएगी। तो अच्छी खुशखबरी है जिन अभ्यर्थियों की नियुक्ति फंसी थी, क्योंकि शुक्रवार को टीम यहां पर शिक्षा निदेशालय गई थी तो वहां से जानकारी मिली है कि हिंदी एवं सामाजिक विज्ञान के चयनितों की फाइलें माध्यमिक शिक्षा निदेशालय लखनऊ भेज दी गई हैं और यहाँ से आगे का प्रोसेस शुरू कर दिया जाएगा और जल्द ही इन अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र वितरित किए जाएंगे। तो ये कुछ ऑफिशियल अपडेट थी जो कि छात्रों के लिए बहुत ही आवश्यक थी। ऐसी ही खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।